नंबर 14, तो ध्यान दीजिएगा, A shopkeeper marked his goods at 40% above the cost price but allows a discount of 5% for cash payment to his customers. What actually, what actual profit does he make if he receive rupees 1064 after paying the discount? तो अब ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर हम पढ़ेंगे और एक डायग्राम बनाएंगे। यहाँ पर कह रहा है कि और शॉपकीपर मार्क्ड his goods, मतलब एक शॉपकीपर जो है मार्क करता है, मतलब कि मार्क्ड प्राइस निर्धारित करता है अपने सामान का, और वह 40% एबव the cost price करता है। ठीक है, मतलब कि हम मान लेते हैं यहाँ पर सीपी आपका ये है सीपी, अब सीपी से 40% एबव करके, मतलब forty percent, 40% जो है इंक्रीज करते हुए बढ़ा करके बना दिया आपका मार्क्ड प्राइस एमपी। ये बोला हुआ है यहाँ पे, कह रहा है क्या कि शॉपकीपर ने मार्क कर दिया अपने गुड्स को 40% एबव the cost price, तो कॉस्ट प्राइस से 40% एबव ऐसे बना दिया मैंने यहाँ diagram. But allows a discount of, लेकिन वो अलाउ करता है डिस्काउंट। अब यहाँ से ये डिस्काउंट दे दिया, अब ये, ये एमपी जो है सीपी से क्या होगा, 40% ज़्यादा होगा, 40% बड़ा होगा, कहने का मतलब ये है। अब हम कैसे निकालेंगे यहाँ पर वो तो हम समझेंगे यहाँ पर, लेकिन हमें यहाँ पे बता दिया कि सीपी से, अ, 40% ज़्यादा है एमपी। ठीक है, अब क्या कर रहा है कि अब डिस्काउंट दे रहा है। अब एमपी पे तो बना दिया, अब कह रहा है कि एमपी पे बेचूंगा, लेकिन डिस्काउंट फिर भी दे रहा है वो एमपी पर। कितना डिस्काउंट दे रहा है, 5% for cash payment to his customers. जब कस्टमर को कैश पेमेंट करता है, अ, जब कस्टमर करते हैं तो उसमें 5% कम देते हैं वो, मतलब एमपी से 5% कम देते हैं। इसका मतलब कि यहाँ पर हो रहा है आपका 5% का डिस्काउंट, तो 5% का होता है डिस्काउंट। जब डिस्काउंट करेगा 5% का एमपी में से तो आपका सेलिंग प्राइस बनेगा और इसी सेलिंग प्राइस पर बेच देता है। तो ये जो सेलिंग प्राइस आती है वो दे दिया यहाँ पर, लेकिन पहले पूछ लिया है कि what actual profit does he make, कितना Profit बनाता है ये पूछा हुआ है। ठीक है, Profit, what is Profit. लेकिन यहाँ दिया हुआ है कि if he receive, यदि वह उसे प्राप्त होता है, यदि उसे प्राप्त होता है rupees 1064 after paying the discount, मतलब यहाँ पे डिस्काउंट पे करने के बाद एमपी में से डिस्काउंट 5% निकालने के बाद जब पे करता है तो उसे मिलता है एसपी 1064। ये आपका दिया हुआ है एसपी, इतना रुपीज सेलिंग प्राइस। ठीक है, ये आपका सेलिंग प्राइस है। तो हमें यहाँ पर देखिए सब कुछ क्लियर हो गया क्या क्या दिया हुआ है, इसीलिए आप जो है हमेशा ऐसा चार्ट बना लेंगे। अब देखिए अब सॉल्व करना आसान है। अब यहाँ पर सीपी को यदि हम कुछ भी मान लें, 100 माने या एक्स माने, तो हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। <clears throat> तो दो तरीके हैं, एक तो 100 मान करके या फिर एक्स मान करके। तो सीपी को आप एक्स मानिए या 100 मानिए, तो हम जो भी माने कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर सोच रहा हूँ कि एक्स कर दूँ, एक्स मान कर कर लूँ। ठीक है, एक्स मान कर आसान रहेगा, है ना। ठीक है, या 100 मान करके भी आसान रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, किसी तरीके से कर सकते हैं आप। तो खैर हम मानते हैं सीपी बराबर, लेट सीपी बराबर 100।
Let sorry CP को हम एक्स मानेंगे, ठीक है। हंड्रेड एक्स हंड्रेड मानकर नहीं करते हैं क्योंकि हंड्रेड मान करने पर आपको थोड़ा कंफ्यूजन होता है, तो एक्स मान कर लेते हैं, ठीक है। Let the CP of his goods be x rupees. अब यहाँ पे बोला हुआ है कि सीपी में 40% बढ़ा करके एमपी बनाता है, वो मार्क करता है। इसका मतलब कि सीपी जब हमें पता हो गया एक्स रुपीज, तो अब हम यहाँ पर एमपी निकाल सकते हैं, क्या करके, सीपी में 40% बढ़ाकर। अब ये बताइए सीपी में 40% बढ़ाएंगे कैसे, how will you increase CP by 40%? तो देखिए ऐसे इंक्रीज करेंगे हम लोग, ऐसे करते हैं, एमपी बराबर हमारा निकल जाएगा, सीपी में हमें क्या करना है, बढ़ाना है, प्लस करना है, सीपी का माने सीपी मल्टीप्लाइड बाई 40%, ठीक है, बात समझ में आई। यहाँ पर 40% मतलब कि 40 अपन हंड्रेड। देखिए यहाँ पर सीपी में हमने सीपी का ही, सीपी का मतलब क्या मल्टीप्लाई हो गया, सीपी ऑफ 40%, तो सीपी में से 40% निकाल लेंगे और जितना भी आएगा वो ऐड कर देंगे सीपी में, तो हम कहेंगे कि सीपी जो है 40% से बढ़ चुका है। अब यही जो है एमपी हो गया। और यहाँ पर वही चीज बोला हुआ है कि शॉपकीपर जो है मार्क कर देता है अपने गुड्स को इतना, मतलब यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो कुछ मिलेगा। और यहाँ पर सीपी हमने मान लिया है एक्स, तो एक्स के फॉर्म में सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ रख, रख लेंगे यहाँ पर एक्स सीपी प्लस यहाँ भी एक्स होगा, तो एक्स मल्टीप्लाइड बाई फोर्टी अपान हंड्रेड, यहाँ पर जीरो जीरो कैंसिल कर सकते हैं सिंपल करने के लिए, ठीक है। और यहाँ भी कर लीजिए टू टू जा फोर एंड टू फाइव जा टेन। अब यहाँ पर देखिए हम लोग लेंगे एलसीएम, मतलब इसको लिख सकते हैं हम लोग थोड़ा सिंपल भाषा में, और एक्स प्लस और ये हो जाएगा आपका टू एक्स अपान फाइव, यहाँ अपान वन कर लीजिए और इसको सॉल्व कर लीजिए, तो यहाँ हो जाएगा एलसीएम फाइव और वन फाइव जा फाइव, फाइव एक्स हो जाएगा यहाँ पे, plus five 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 one five by two x रहेगा, मतलब मिल जाएगा आपको सेवन एक्स अपान फाइव। तो seven x upon five rupees मिल गया हमें, क्लियर। ये मिल गया हमें एमपी। अब ये जो मार्क्ड प्राइस मिला हुआ है, अब इसी मार्क्ड प्राइस पर, इसमें से इसी मार्क्ड प्राइस पर जो है डिस्काउंट दे रहा है फाइव परसेंट का। देखिए यहाँ बोला हुआ है but allows a discount of five percent for cash payment to his customers. तो अब इसी एमपी पर ये जो एमपी दिया हुआ है, ये एमपी मिल चुका हमें, तो डिस्काउंट दे करके बेच दे रहा है। अब बताइए एमपी में पता चल गया कि ये जो एमपी है वो है आपका seven x upon five rupees. तो ये एमपी पता है और एसपी पता है, क्योंकि एसपी दिया हुआ है one thousand sixty four last में मिल रहा है इसको। देखिए एमपी पता है, एसपी पता है और ये डिस्काउंट परसेंट पता है। तो आपके पास दो फार्मूले हैं, एमपी और एसपी और डिस्काउंट को लेकर के, है कि नहीं। तो उसी फार्मूले को लगा करके हम एमपी, एमपी निकाल लेंगे, मतलब यहाँ से एक्स निकाल लेंगे, एक्चुअली एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। तो ध्यान दीजिए कैसे निकालेंगे। तो we know that, we know that, we know that M P is equal to, M P बराबर होता है S P multiplied by hundred upon hundred minus discount percent. इसी फार्मूले की बात कर रहा था मैं कि ये एक फार्मूला होता है एम पी, एस पी और डिस्काउंट परसेंट में। तो यहाँ पर देखिए M P, S P, M P है यह, ये रहा एम पी और ये रहा एस पी और डिस्काउंट परसेंट ये रहा। इन तीनों में जो फार्मूला है वो ये है। एक और फार्मूला होता है, वो होता है एस पी बराबर, एस पी बराबर एम पी इंटू, इसी को जो है ना रेसिप्रोकल कर देते हैं यहाँ पर, तो मिल जाता है hundred minus discount percent upon hundred. ये भी एक फार्मूला होता है। तो एस पी बराबर होता है ये M P into this much. तो यहाँ पर हमने एम पी बराबर ये निकला क्योंकि यहाँ एम पी जो है एक्स के फॉर्म में है, इसलिए ऐसा किया मैंने। आप कोई भी यूज कर सकते हैं, ये भी यूज करेंगे तब भी एक्स का वैल्यू वही निकलेगा। तो यहाँ पर जो है एम पी की वैल्यू यहाँ पर देखिए एम पी यहाँ पर निकाला हमने ये, तो यहाँ पे यूज कर लेते हैं marked price seven x upon five equal to S P कितना है बताइए। यहाँ पर एस पी जो है दिया हुआ है वन थाउजेंड सिक्सटी फोर, यहाँ दिया है वन थाउजेंड सिक्सटी फोर, लिख लेंगे यहाँ पर one thousand sixty four multiplied by यहाँ हो जाएगा हंड्रेड अपान हंड्रेड में से माइनस करेंगे डिस्काउंट परसेंट, तो डिस्काउंट परसेंट कितना है फाइव परसेंट है, तो हंड्रेड माइनस क्या हो जाएगा फाइव। तो अब यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो मिलेगा हमें one thousand sixty four multiplied by hundred upon यहाँ पे हो जाएगा नाइन्टी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे कैंसिल आउट करते हैं, तो देखिए यहाँ पर नाइन्टी फाइव जो है फाइव से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, ट्वेंटी हो गया। अभी नाइनटीन कट जाएगा, नाइन ट्वेंटी नाइनटीन से, और ये कटेगा तो नाइनटीन फाइव जा नाइन्टी फाइव होता है, नाइनटीन फाइव जा नाइन्टी फाइव, और कितना बचा यहाँ पर बचा फाइव सिक्स इलेवन, इलेवन बचा वन फोर्टीन हो गया, तो नाइनटीन सिक्स जा होता है वन हंड्रेड फोर्टीन, तो ये हो जाएगा सिक्स। तो मतलब कि यहाँ पर मिल गया हमें फिफ्टी सिक्स इंटू ट्वेंटी, ठीक है। मतलब यहाँ मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो मिलेगा आपको जीरो, मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है एक्चुअली, आप ऐसे लिख दीजिए इंटू फिफ्टी सिक्स, इतना आ गया। और यहाँ पर सेवन एक्स अपन फाइव बराबर इतना आ गया। हमें निकालना है एक्चुअली एक्स, तो यहाँ से निकलेगा एक्स इक्वल टू, यहाँ एक्स बराबर क्या हो जाएगा, फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे इसमें, मतलब कि फिफ्टी सिक्स इंटू ट्वेंटी में फाइव से ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे और डिवाइड कर देंगे सेवन से, है कि नहीं, यही करना होगा ना। अब यहाँ देखिए सेवन वन सेवन हो जाएगा और यहाँ पर सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, देखिए ट्वेंटी फाइव कितना होगा हंड्रेड, और हंड्रेड और एट, एट हंड्रेड, तो ये मल्टीप्लाई करने में क्या आएगा एट हंड्रेड। मतलब कि सो हमारा जो सीपी है एक प्रोडक्ट का, CP of his goods equal to आ चुका है एट हंड्रेड रुपीज़। लेकिन अब ये भी यहाँ पर एसपी भी पता हमें है, हमें निकालना क्या है, what actual profit does he make, कितना Profit वो बनाया। तो Profit जब निकालते हैं तो सीपी और एसपी में निकालते हैं, ये याद रहना चाहिए बिल्कुल। जब भी Profit निकालेंगे तो सीपी और एसपी के बीच में निकाला जाता है। तो हमारा सीपी निकल गया यहाँ पर 800 और एसपी दिया हुआ था 1064, तो यहाँ पर हम निकालेंगे Profit. तो हेंस एक्चुअल Profit क्या होगा इसका, एक्चुअल Profit इक्वल टू हो जाएगा एसपी में से माइनस करेंगे सीपी। हमेशा याद रखिए Profit परसेंट या Profit निकालने के लिए एसपी और सीपी का यूज करते हैं, एमपी का यूज नहीं होता। केवल एमपी का यूज कब करते हैं, जब डिस्काउंट परसेंट का यूज हो। डिस्काउंट परसेंट के बीच में यहाँ पर मतलब एमपी, एसपी और डिस्काउंट परसेंट के बीच में यूज करते हैं एमपी को। लेकिन जब Profit की बात हो तो उसमें हमेशा हम सीपी और एसपी का यूज करते हैं और यहाँ पर हम वही करना है। तो एसपी कितना यहाँ पर है 1064, 1064, इसमें से माइनस कर लेंगे सीपी। सीपी कितना है, सीपी आपका दिया हुआ है, यहाँ पर निकाले थे, सॉरी ये एक्स, ये 800 माइनस कर लेंगे, कितना मिलेगा देखिए 4 में से 0 जाएगा 4 ही रहेगा, 6 में से 0 जाएगा 6 रहेगा, 10 में से 8 जाएगा 2 रहेगा, 264 रुपीज़ मिल गया। तो this is your actual profit और यही आपका आंसर है। तो होप कि समझ में आ गया होगा आपको। यदि आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियो तभी आपके नोटिफिकेशन में जाएगा, ओके, और आपके पास दिखेगा। और यदि आप सब्सक्राइब कर लिए हैं तो thank you so much for watching, bye.